Welcome back my basic class. तो आज की इस क्लास में हम आपको angreji se Hindi banana सिखाएंगे, यानी आप अंग्रेजी naamon को हिंदी में कैसे बना सकते हो। अगर आप angreji se Hindi banana Sikh jaate Ho तो फिर आपको अंग्रेजी पढ़ने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप बहुत ही आसानी से अंग्रेजी पढ़ना भी सीख जाओगे। हिंदी को अंग्रेजी में कैसे बनाएं उसके लिए मैं ऑलरेडी video बना चुका हूं। अगर आपने वो हमारे video नहीं देखे हैं तो उन video का लिंक मैंने इस video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहो तो वो video देख सकते हो। उन video में मैंने हिंदी naamon को अंग्रेजी में बनाना सिखाया है और आज के इस video में मैं आपको angreji naamon को हिंदी में बनाना सिखाऊंगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने, आ, अल्फ़ाबेट लिख ली है, हिंदी अल्फ़ाबेट को मैंने English में कन्वर्ट कर लिया है और इस तरह की अल्फ़ाबेट आपको किसी भी छोटी-मोटी किताब में मिल जाएगी। और एक सबसे पॉपुलर किताब है साहनी ज्ञान गंगा, जो दस रुपये की आती है और हर दुकान पर आपको मिल जाएगी, उसमें ये अल्फ़ाबेट आपको मिल जाएगी। अगर आप angreji se Hindi banana चाहते हो या फिर हिंदी से अंग्रेजी बनाना चाहते हो, दोनों में ही ये अल्फ़ाबेट काम आती है। तो इस अल्फ़ाबेट को आप एक बार याद कर लीजिए, क्योंकि ये अल्फ़ाबेट ही आपको जो है शुरुआती English सिखाने में मदद करेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने अल्फ़ाबेट को लिख लिया है, जैसे छोटे आ से ए, आ, बड़ा आ से डबल ए, छोटी ई से आई, बड़ी ई से डबल ई, यानी इस तरह आपको ये अल्फ़ाबेट जो है याद कर लेनी है। और बहुत ही सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे, आ, क से के बनता है तो बोलने पर ही पता लग जाता है, ख से के एच, ग से जी, घ से जी एच, ठीक है। तो इस तरह आप याद कर सकते हो, एक दिन में दो दिन में याद हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए यहाँ पर मैंने कुछ नाम लिख के रखे हैं। तो जैसे यहाँ पे लिखा है आर ए एम ए एन, तो देखिए आर, आर बनता है हमारा र से, ठीक है। और आपको मैं बता दूं प्रत्येक छोटे आवड़िया में जो कंप्लीट अक्षर है उसमें छोटे आ की मात्रा ऑलरेडी होती है। तो आर ए के लिए सिर्फ र लिखेंगे, ऐसे ही एम ए के लिए सिर्फ म लिखेंगे, और लास्ट वाले अक्षर के पीछे अगर ए है तो हम बड़े आ की मात्रा लगाएंगे, ए नहीं है तो हमें बड़े आ की मात्रा नहीं लगानी है। तो ये हो जाएगा आर ए के लिए र, एम ए के लिए म और एन के लिए न, यानी रमन। ऐसे ही के ए बनता है क से, एम ए बनता है म से और एल बनता है ल से, तो ये हो जाएगा कमल। ऐसे ही पी ए प से, वी ए व से और एन बनता है न से, तो ये हो जाएगा पवन। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रत्येक खाली अक्षर पर छोटे आ की मात्रा होती है, आधे अक्षर पर छोटे आ की मात्रा नहीं होती है। देखिए यहाँ पर जे बनता है हमारा ज से, तो यहाँ पर देखिए जे बन रहा है हमारा, आ, मैं बता देता हूँ आपको, देखिए जे बन रहा है ज से, ठीक है, और छोटे आ की मात्रा ऑलरेडी इस पर होती है, तो छोटे आ की जो मात्रा है वो बनती है ए से। तो जे ए के लिए सिर्फ हम ज लिखेंगे, जी ए के लिए ग लिखेंगे और एन के लिए न लिखेंगे, तो जगन। उसी तरह यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पे के आई है, <clears throat> के आई है, यहाँ पर ए नहीं है, तो क तो बन गया, के तो बन गया क से, और आई, आई किससे बनती है, यहाँ पे देखिए आई बनती है छोटी ई से, तो छोटी ई है स्वर, तो हमें स्वर की मात्रा लिखनी है, स्वर नहीं लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आई की जो है छोटी ई से बनती आई, उसकी हमें मात्रा लिखनी है, यहाँ पर स्वर नहीं लिखना है। तो का पर हमने छोटी की मात्रा लगा दी है, तो ये हो गया के, और आर ए के लिए र लिखेंगे और एन के लिए न लिखेंगे, तो ये हो जाएगा किरण। ऐसे ही जे ए के लिए ज लिखना है, टी आई के लिए ते लिखना है, क्योंकि आई बनती है छोटी ई से, और यहाँ पर हमें छोटी ई नहीं लिखनी है, छोटी ई की मात्रा लिखनी है, उसकी स्वर की मात्रा लिखते हैं, स्वर को नहीं लिखते हैं। तो यहाँ पर टी आई के लिए ते हो गया, छोटी की मात्रा लगा दी, और एन के लिए न हो गया, तो जतिन। ऐसे ही वी आई के लिए वे और के ए का श। अब देखिए यहाँ पर क्या है, वी आई के ए एस से विकस भी हो रहा है और विकास भी हो रहा है। अब यहाँ पर आपको ये अंदाज़ा लगाना है कि देखिए विकस तो नाम होता नहीं है, तो यहाँ पर विकास आपको लिखना है, ये ध्यान रखना है आपको। ऐसे ही आर आई के लिए रे हो गया, एच ए के लिए ह हो गया और एन के लिए न हो गया, तो ये हो रहा है रेहन, ठीक है। अब रेहन तो नाम होता नहीं है, तो यहाँ पर हमें बढ़िया की मात्रा लगा देनी है रेहान। तो ये आपको अनुमान लगाना है कि ये रेहन नाम होता है कि रेहान नाम होता है, ठीक है। तो रेहन नाम नहीं होता तो हमने यहाँ रेहान लिखा है, तो ये चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। ऐसे ही यहाँ पर जैसे मैं आपको एक उदाहरण दूँ, जैसे मान के चलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ जैसे के A M A L, के ए एम ए एल है। अब देखिए इससे कमल, कमल भी हो रहा है, कामल, कामल भी हो रहा है, कमाल और कामाल। अब देखिए के ए एम ए एल से चार शब्द बन रहे हैं हिंदी में। के ए एम ए एल से कमल भी बनता है, कामल भी बनता है, कमाल भी बनता है और कामाल भी बनता है। अब हमें अंदाज़ा लगाना है कि के ए एम ए एल क्या हो सकता है। तो देखिए के ए एम एल से हमें कल कमल ही लिखना है, क्योंकि कामल कोई नाम होता नहीं है, कमाल भी नहीं होता है कोई नाम, और कामाल भी कोई नाम होता है नहीं होता है। तो इस तरह हमें सिर्फ जो है के ए एम एल के लिए कमल ही लिखना है, ठीक है। तो हमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी, ये खुद से हमें देखनी है कि क्या लिखना है। अब यहाँ पर देखिए ए एन बनता है न के लिए एन हो गया। अब यहाँ पर ए नहीं है तो यहाँ पे है डबल ई, और डबल ई किससे बन रही है, यहाँ पर देखिए डबल ई बन रही है बड़ी ई से, तो यहाँ पर बड़ी ई है एक स्वर और इसकी मात्रा लिखनी है हमें, बड़ी ई नहीं लिखनी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बड़ी ई की मात्रा लिखेंगे, तो यहाँ पे बड़ी की मात्रा लिख दी हमने नी। अब आर ए के लिए र और जे के लिए ज, तो यहाँ पे हो गया नीरज। ऐसे यहाँ पे एम ए के लिए म लिखेंगे और एन डबल ई के लिए नी लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बड़ी ई से बनती है और बड़ी की मात्रा यहाँ पे लगानी है। और एस एच बनता है स से, तो ये हो गया मनीष, ठीक है। अब एस एच इससे भी बन रहा है, तो मनीष में ये आपको ये देखना है कि कौन सा वाला सा आएगा, तो मनीष में ये वाला सा नहीं आएगा, तो उसके लिए हमें ये वाला सा लिखना है, क्योंकि मनीष में हमेशा यही वाला सा आता है। तो ये आपको अनुमान लगाना है, क्योंकि ये सा भी इसी से बनता है और सलगम वाला सा भी इसी से बनता है। अब यहाँ पे देखिए जैसे सुमन, तो एस के लिए तो स आ गया यहाँ पर स, ठीक है। अब यहाँ पर यू है, अब यू किससे बन रहा है यहाँ पर देखेंगे हम, यू बन रहा है हमारा छोटे ऊ से, और छोटा ऊ है स्वर, तो छोटा ऊ नहीं आएगा, इसकी मात्रा आएगी सा पर, तो यहाँ पे इसकी मात्रा लगा देते हैं हम सा पर, ये लग गई छोटे ऊ की मात्रा। और एम ए के लिए म बनेगा और एन के लिए न बनेगा, तो ये हो गया सुमन। ऐसे यहाँ पर देखिए आर ए के लिए र और एच के लिए ह, और छोटे ऊ की मात्रा है, सॉरी you है तो छोटा ऊ आएगा, और छोटा ऊ स्वर है तो उसकी मात्रा आएगी र, और एल के लिए ल। अब यहाँ पे हो रहा है राहुल, अब राहुल तो कोई नाम होता नहीं है, तो हमें इसको राहुल कर देना है, ये हमें अंदाज़ा लगाना है, क्योंकि राहुल भी हो सकता है ये और राहुल भी हो सकता है, तो हमें ये देखना है कि राहुल तो कोई नाम होता नहीं है, तो हमें राहुल लिख देना है, ये चीज़ हमें देखनी पड़ेगी, ठीक है। अब आगे नाम और भी हमने लिख के रखे हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। अब यहाँ पे देखिए ए बनती है आ से और एन बनती है ना से और यू बनता है ऊ से, तो यहाँ पे छोटे ऊ की मात्रा लगानी है, और जे बनता है ज से, तो ये हो गया अनुज। ऐसे ही पी बनती है प से, अब डबल ओ है तो डबल ओ बनता है बड़े ऊ से, तो यहाँ पर बड़े ऊ की मात्रा लगानी है, ना कि बड़ा ऊ, तो यहाँ पर बड़े ऊ की मात्रा लगा दी। एन ए बनता है न से और एम बनती है माँ से, ठीक है, तो ये हो गया पूनम। ऐसे यहाँ पे देखिए ए बनती है आ से, एन बनती है ना से, यहाँ पर डबल ओ है, डबल ओ बनता है बड़े ऊ से और बड़ा ऊ एक स्वर है, यहाँ पर उसकी मात्रा देनी है हमें, और पी बनती है प से, तो ये हो गया अनूप। ऐसे इसको देखिए बी एच, बी एच से बनता है भवालू, ठीक है, तो बी एच से भ बन गया, ठीक है। और यहाँ पर डबल ओ है, डबल ओ बनता है बड़े ऊ से, तो बड़ा ऊ स्वर है तो उसकी मात्रा देनी है यहाँ पर हमें स्वर की। और आर ए, आर ए अगर पीछे एंड में ए है तो उस पर बड़े आ की मात्रा आपको लगाना जरूरी है, आपको लगानी ही लगानी पड़ेगी, तो ये हो गया भूरा। ऐसे यहाँ पे देखिए एम ए के लिए माँ बनेगा, एन के लिए ना बनेगा। अब यहाँ पर है ओ, और ओ बनता है ओ से, ठीक है, छोटे ओ से बनता है, और छोटे ओ की हमें मात्रा देनी है क्योंकि छोटा ओ एक स्वर है तो हमें स्वर की मात्रा देनी है, और जे बनता है ज से, तो ये हो गया मनोज। ऐसे यहाँ पर एस ए बनता है स, आर बनता है र से, और ओ बनता है छोटे ओ से, और छोटा ए स्वर है तो उसकी मात्रा हमें देनी है, तो स्वर की हमें मात्रा देनी है, ये ध्यान रखना है, हमें स्वर का अक्षर यहाँ पर स्वर नहीं लिखना है, उसकी मात्रा लिखनी है। और ज, जे, जे से ज, ठीक है। ऐसे यहाँ पर बी एच भावालू से बनता है, ओ बनता है छोटे ओ से तो उसकी मात्रा लिखनी है हमें, एल बनता है ल से और ए बनता है आ से, तो इस पर आ की मात्रा लिखनी है, यानी भोला। ऐसे ही के बनता है क से, छोटा ओ से बनता है ओ, तो इसकी मात्रा लिखेंगे को, एम ए से म और एल से ल, कोमल। तो इस तरह आपको अंग्रेजी पढ़ने में भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि सबसे पहली सीढ़ी यही है अंग्रेजी सीखने की। आप अगर हिंदी से अंग्रेजी में नाम बना लेते हो और angreji se Hindi में नाम बना लेते हो तो फिर आपको अंग्रेजी पढ़ने लिखने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पर दो तीन नाम और हैं, उनको भी बना देते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए एस ए यू, तो देखिए एस तो स के लिए स बन गया एस से तो, और ए यू किससे बनता है, ए यू बनता है हमारा यहाँ पर देखिए बड़े ओ से। यहाँ पर देखिए ए यू बड़े ओ से बनता है और बड़ा ओ एक स्वर है तो बड़ा ओ नहीं लिखना है, इसकी सिर्फ मात्रा लिखनी है हमें यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी मात्रा लिखेंगे तो बड़े ओ की मात्रा यहाँ पर हमने लिख दी है। और आर ए बनता है र और व बनता है, वी बनता है व, ठीक है, सौरभ। ऐसे यहाँ पर ये बन गया, जी बनता है ज से, सॉरी ग से बनता है, और ए यू, ए यू बनता है बड़े ओ से, और बड़ा ओ एक स्वर है तो इसकी मात्रा लगाएंगे। आर ए के लिए र और व के लिए वी के लिए व, तो ये हो गया गौरव। ऐसे यहाँ पर पी ए के लिए प और एन, एन अब यहाँ पर देखिए सिंगल एन है, यहाँ पर ए होती तो न बनता, लेकिन आधा अक्षर आपको लेना है तो यहाँ पर आप आधा ना ले सकते हो और अंक की बिंदी भी ले सकते हो। तो यहाँ पर हम जैसे अंक की बिंदी लेंगे तो अंक की बिंदी ए एन से बनती है पंग, और यहाँ पे के ए के लिए क और जे के लिए ज, तो ये हो गया पंकज, ठीक है। अगर आप आधा ना लगाना चाहो तो यहाँ लगा सकते हो, वो भी आपका सही माना जाएगा। अब यहाँ पे देखिए एम ए के लिए म, ठीक है, वाई ए के लिए य। अब एन, एन के लिए आधा ना भी लगा सकते हैं और अंक की बिंदी भी लगा सकते हैं, तो ये हो जाएगा मयंक। आपको खुद अंदाज़ा लगाना है कि मयंक में अंक की बिंदी रखनी है हमें या फिर आधा ना रखना है, ये हमें लगाना पड़ेगा अंदाज। यहाँ पे देखिए के ए के लिए बनेगा क, अब एल बनता है ल से, तो अगर यहाँ पर एल ए होता तो ल बन जाता पूरा। अब यहाँ पर सिर्फ एल है, ए नहीं है, तो आधा ला बनेगा, ठीक है। पी ए के लिए प बन गया और एन से ना बन गया, ठीक है। और यहाँ पे थोड़ा सा गलत हो गया है, यहाँ पे मुझे ए लगानी है, तो ये हो जाएगा कल्पना, ठीक है। अब ऐसे ही यहाँ पर आर ए के लिए र हो गया। अब जे है, अब जे ए होता तो पूरा ज बन जाता, लेकिन जे है खाली तो आधा ज बनेगा, क्योंकि पूरा बनाने के लिए ए होना ज़रूरी है। अगर किसी भी आ, अल्फ़ाबेट के आगे ए नहीं है तो समझ लो वो आधा अक्षर है, ठीक है। अब जे ए के लिए यहाँ तो पूरा बनेगा ज और एन से न, तो ये हो गया रज्जन। तो अगर आप हिंदी से अंग्रेजी और angreji se Hindi banana Sikh jaate Ho तो फिर आपको अंग्रेजी पढ़ने लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। वीडियो आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।